Machine learning होती क्या है और machine learning किस तरीके से हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर काम आती है। Machine learning को पढ़ने के लिए लोग समझते हैं कि यार ये बहुत ही कोई मुश्किल सब्जेक्ट है, या एआई को पढ़ते हुए लोग समझते हैं ये बहुत ही कोई मुश्किल सब्जेक्ट है। But on the other side problem ये होती है कि एक तो हम पूरा टाइम नहीं देते machine learning को पढ़ने के लिए, दूसरा कोई पढ़ाने वाला ठीक नहीं होता। यहाँ पे मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मेरी तरफ से पढ़ाने में कोई कमी नहीं रहेगी machine learning के चैप्टर्स को, और ऑन the other side आपको टाइम मैनेज करना पड़ेगा। आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप रोज़ाना की रोज़ाना बेसिस पे machine learning के टास्क मेरे साथ करते जाएं। इस लेक्चर के अंदर हम इंट्रोडक्शन टू machine learning देखेंगे कि machine learning होती क्या है और देसी ज़ुबान के अंदर machine learning को हम कैसे समझ सकते हैं। समझ ही नहीं, उसकी टाइप्स और डिफरेंट किस्म की जो machine learning की आजकल हमारी एग्जाम्पल्स हैं उनको किस तरीके से हम अंडरस्टैंड कर पाएंगे। Let's begin. मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, which you can see here. अब सभी की ज़ुबान पर machine learning ही क्यों है? आजकल हर बंदे की ज़ुबान पर machine learning, machine learning, machine learning है। अब आप सुन रहे होंगे कि यार machine learning तो किसी की ज़ुबान पे नहीं है। एआई जो है वो हर किसी की ज़ुबान पे है और इसी वजह से एआई का जो हाफ पार्ट है वो machine learning के ऊपर ही डिपेंड करता है। और machine learning का मतलब ही ये होता है कि आप चीज़ों से, डेटा से सीख के कुछ आउटपुट निकालते हैं। ठीक है, अब पहले तो हम डेफिनेशन देखते हैं, फिर machine learning की टाइप्स की तरफ चलते हैं। पहली चीज़ के जो डेफिनेशन है machine learning की, अगर आप machine learning पे गौर करें, एज ए जैसे नाम सजेस्ट करता है कि machine learning allows machine to learn. ठीक है, machine learning मशीनों को सिखाती है कि सीखना कैसे है, एंड मेक डिसीजंस स्मार्टली। ठीक है, मतलब ये कि जो machine learning है ये मशीन्स को सीखना सिखाती है और उससे वो डिसीजन लेते हैं। ठीक है, अब in machine learning machine can learn from the data provided और their own experience, it depends upon the type of machine learning. ठीक है, मेन चीज़ ये है कि आपको डेटा प्रोवाइड करना होता है मशीन को, फिर वो मशीन क्या करती है, प्रेडिक्शन को लर्न करती है डेटा की बेस पे और फिर अपने डिसीजंस जो है वो आपको प्रोवाइड करती है। ठीक है, सो इसका मतलब है डेटा आप देंगे, कोई एक टूल बॉक्स होगा जो लर्न करेगा डेटा के पैटर्न्स और फिर आप उससे डिसीजन ले पाएंगे, यानी कि आपकी मशीन डिसीजन ले पाएगी। अब इशू ये होता है कि जब हम machine learning को समझ रहे होते हैं तो स्टार्ट में से हमें एल्गोरिथम या machine learning के डिफरेंट किस्म के टाइप्स के ऊपर डायरेक्टली चले जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको एक छोटी सी एग्जाम्पल के साथ मैं आशना करवाता हूँ and then it will be easier for you to understand कि machine learning हमारी लाइफ के अंदर कैसे कारामद साबित होती है। ये मेरी स्क्रीन आपके सामने शेयर हो रही है। मैं यहाँ पे कुछ हिंसे लिखता हूँ, two multiplied by one is equal to two, Two multiplied by two is equal to four, two multiplied by three is equal to six. अब अगर मैं यहाँ पे लिखूँ टू मल्टीप्लाइड बाय फोर, तो यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा क्या आएगा, तो आप पिछले तीन पॉइंट्स की बेस पे बता सकते हैं कि चौथे पॉइंट का आंसर क्या है। ठीक है, आपको भी पता है कि जब हम एक से मल्टीप्लाई किया तो दो आ गया, दो, दो को दो से मल्टीप्लाई किया तो चार आ गया, दो को तीन से किया तो छः। तो आहिस्ता आहिस्ता दो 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 ऐड हो रहा है, यानी कि इसमें दो ऐड हुआ तो ये वाली क्वांटिटी बन गई, इसमें दो ऐड हुआ तो ये वाली बन गई, अब इसमें दो ऐड होगा तो ये आठ बन जाएगा। इसको मैथमेटिक्स की जुबान के अंदर हम डेटा के पैटर्न्स बोलते हैं, डेटा पैटर्न्स। ठीक है, अब machine learning क्या करती है, जब आप उसे कोई डेटा प्रोवाइड करते हैं, ख़ास तौर पे स्ट्रक्चरल डेटा या रेक्टेंगुलर डेटा कॉलम्स और रोज की बेस पे, तो वो मशीन क्या करती है, इन पैटर्न्स को स्टडी करती है। पैटर्न्स की बेस पे जब आप कोई फिर अननोन वैल्यू डालते हैं उसके अंदर, ये मशीन उस अननोन वैल्यू को, उस अननोन पैटर्न को प्रिडिक्ट कर देती है। ठीक है, इसी को हम machine learning बोलते हैं। यानी कि आपने मशीन को डेटा दिया, मशीन ने क्या किया, फॉर एग्जांपल ये मशीन है, मशीन मतलब कंप्यूटर की बात हो रही है, ठीक है, एक सॉफ्टवेयर की बात हो रही है। आप डेटा जो है वो कलेक्ट करते हैं, जो हमने पिछले दिनों में पढ़ा है, मशीन को देते हैं, मशीन उस डेटा से सीखती है, पैटर्न्स वगैरह बनाती है, ज़-, ऐसे ऐसे करके मैं काम कर रही है, अभी मैं थोड़ा सा एग्जैजरेट कर रहा हूँ, पैटर्न्स इसने बना लिए। अब उसको कोई अननोन डेटा दो, ये उसको प्रिडिक्ट करके आपको पकड़ा देगी। ठीक है, और इसी को machine learning बोलते हैं, यानी कि डेटा के ऊपर पैटर्न से लर्न करके कोई ऐसी एक इक्वेशन ड्राइव कर लेना जिससे प्रेडिक्शन हो। और ये जो लर्निंग के बाद यहाँ पे इक्वेशन आती है, अगर वो टू एक्स प्लस टू है तो ये इक्वेशन क्या करेगी, आपको बताएगी कि अगर आप कोई एक्स देते हैं, मतलब फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं टू देता हूँ तो इसकी पूरे की वैल्यू हो जाएगी four, two plus, uh, two multiplied by two four plus, और इसके बाद अगर आप टू ऐड करें तो ये सिक्स हो जाएगा। So this is a kind of equation, और इस इक्वेशन को बोला जाता है मॉडल, machine learning का मॉडल, यानी कि किस तरीके से वो लर्न करता है। अब इन डिटेल्स में जाने से पहले आपके सामने अक्सर औकात जब आप machine learning की बात कर रहे होते हैं ना, तो आपके सामने कुछ इस तरीके से चीज़ें आती हैं। डेटा ज़रूरी है, प्रेडिक्शन लर्न करना ज़रूरी है और डिसीजन मेकिंग ज़रूरी है। इसका मतलब है डेटा की बेस पे अगर कोई मशीन कुछ सीख जाती है तो उसकी प्रेडिक्शन जो करती है उस चीज़ को हम machine learning बोलते हैं, सादा ज़ुबान के अंदर। ठीक है, अब आगे चलते हैं।
जब एक डेटा से लर्निंग हुई, प्रिडिक्शन हुई, फिर डिसीजन बने, इन चार स्टेप्स को अगर आप मद्देनज़र रख लें तो ये सारे की सारी machine learning इन चार स्टेप्स के अंदर छुपी होती है। यानी कि आपने डेटा देना है और ऑब्वियसली हमने पिछले सारे तकरीबन कई दिनों से, आज छियासठवां दिन है बाय द वे जो हमारा कोर्स है डिस्क्रिप्शन के अंदर जिसने जिसमें मैंने लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे देख सकते हैं कि डेटा तक हमने छियासठ दिन लगाए हैं कि डेटा क्लीन कैसे करना है, डेटा कैसा होना चाहिए, कहाँ से लाना है, एरर्स कौन सी होती हैं, सो ऑन सो फोर्थ। फिर आपने डेटा जब बहुत अच्छा हो गया, then you have to provide that data to machine, machine learn करेगी, फिर मशीन प्रिडिक्ट करेगी, प्रिडिक्शन के बाद आपको कुछ आउटपुट देगी और उसकी बेस पे आप अपने डिसीजंस लेंगे। This is called machine learning, nothing more than that, only this one. ठीक है जी, यहां तक आपको क्लियर हो गया machine learning क्या होती है। ऑब्वियसली अब जब आप डिसीजन ले रहे होते हैं किसी भी एक डेटा की बेस पे और उसकी बेस पे आप प्रेडिक्शंस की बेस पे डिसीजन ले रहे होते हैं, तो मशीन ने आपको सिर्फ रिकमेंड करना है, आपने उस डेटा से आगे जो डिसीजन है आपने खुद लेने, ठीक है, डायरेक्ट मशीन जो है वो डिसीजन नहीं ले लेती। यहाँ तक आपको क्लियर होगी होगी बात। अब हम आगे चलते हैं machine learning की टाइप्स की तरफ कि machine learning की टाइप्स कितनी होती हैं। टाइप्स पर जाने से पहले अभी भी अगर आपके दिमाग में machine learning क्लियर नहीं है तो यहाँ से वीडियो पॉज करें और वीडियो को दोबारा से देखें पीछे जाके, ताकि आपको machine learning क्लियर हो जाए, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ठीक हो गया।